मेरे दोस्तों, अजीजों, जीसस लिंक के सुनने वालों, अल्फ्रेड गिल आज भी न्यूयॉर्क से आज की सच्ची और अच्छी बातों के साथ आपके सामने हाजिर है और सलाम अर्ज करता है। आज का शो मेरा है छह सौ इक्यावन, सिक्स फिफ्टी वन, और शो का टॉपिक है जो तंबीह से नफरत रखता है वो हैवान है, जो तंबीह से, नसीहत से। और यह वाला <clears throat> अमसाल की किताब उसका बारह बाब और उसकी पहली पांच आयात पढ़ूंगा। और मैंने ये सोचा कि ये पूरा बाब जितने दिन भी, वैसे तो पूरी किताब सुलेमान की हिकमत की बातें हैं और दिल करता है कि पूरी किताब ही रोज पढ़ दूं, रोज कुछ ना कुछ हवाले पढ़ता ही जाऊं, क्योंकि इसमें खुदा की हिकमत की बातें जो सुलेमान की जुबान से निकलती हैं वो हैं, और दिल तो यही करता है। लेकिन ये जो बारह बाब है, इस बाब को मैं पूरी कोशिश करूंगा कि रोज जब भी शो हो इसकी पांच चार पांच आयात जरूर पढ़ा करूंगा। और आज का जो हवाला है अमसाल की किताब बारह बाब और उसकी पहली पांच आयात, जो तरबियत को दुरुस्त दोस्त रखता है, जो तरबियत को दोस्त रखता है वो <clears throat> दोस्त रखता है, लेकिन जो तंबीह से नफरत रखता है वो हैवान है। यही मेरा आज का टॉपिक है कि जो जो तरबियत को दोस्त रखता है वो इल्म को दोस्त रखता है, लेकिन जो तंबीह से नफरत रखता है वो क्या है? हैवान है। तो दूसरी आयत है, नेक आदमी खुदावंद का मकबूल होगा, लेकिन बुरे मंसूबे बांधने वाले को वो मुजरम ठहराएगा। आदमी शरारत से पायदार नहीं होगा, आदमी शरारत से पायदार नहीं होगा, <clears throat> आदमी शरारत से पायदार नहीं होगा, लेकिन सादिक सादिक की जड़ को कभी जुम्बिश नहीं होगी, सादिक की जड़ को कभी जुम्बिश नहीं होगी। नेक औरत अपने शौहर के लिए ताज है, नेक औरत अपने शौहर के लिए ताज है, लेकिन नदामत लाने वाली उसकी हड्डियों में पोसीदगी की मानिंद है। सादिक के ख्यालात दुरुस्त हैं, सादिक के ख्यालात दुरुस्त हैं, लेकिन शरीरों की मशवरत मकर है, झूठ है, फरेब है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद अपनी बड़ी बरकत बख्शे। और जो टॉपिक है वो पहली आयत यूं लिखा है, जो तरबियत को दुरुस्त रखता है वो इल्म को दोस्त रखता है, लेकिन जो तंबीह से नफरत रखता है वो हैवान है। और मैं ये जब हवाला पढ़ रहा था, शो के लिए इसको तैयार कर रहा था, तो मैं सोच रहा था इसका मतलब है कि हमारे मुल्क में हैवानियत यहाँ तक पहुंच चुकी है, वो किसी भी तंबीह को नहीं मानते, ना तो माँ बाप की तबीयत को, तरबियत को मानते हैं, न, तरबियत, तंबीह, नसीहत जो भी करते हैं बड़े बुजुर्ग रूहानी रहनुमा, हम दुआएं भी करते हैं, पांच वक्त नमाजें भी पढ़ते हैं, मसीही लोग भी दिन रात अपने अपने गिरजों में लगे रहते हैं दुआ नमाज में, लेकिन तंबीह पर जो अमल नहीं करता वो क्या है? हैवान है। और हैवानियत यहाँ पर हमारे मुल्क में पहुंच चुकी है कि हम किसी को गुनाह करने में रोज कोई ना कोई वाकया होता है कि किसी जवान लड़की को रेप किया जाता है, बच्चियों को रेप किया जाता है। तो ये क्या है? ये हैवानियत है। ये वो लोग हैं जो किसी तंबीह को नहीं मानते, ना वो खुदा की तंबीह को मानते हैं, ना वो किसी किताब का असर लेते हैं, ना किसी कानून का असर लेते हैं। तो ये क्या है? ये हैवान है। और इससे हैवानियत क्या हो सकती है? बहुत बड़ी हैवानियत कि जो इंसान को इतनी तज़लील करे, इतना जलील कर दे उस हव्वा की बेटी को, तो उससे बड़ा तो हैवान हो, क्योंकि हैवानों के भी कोई कानून है कोई ना कोई, लेकिन हमारे इंसानों के कोई वक्त, कोई कानून, कोई नसीहत, कोई हिकमत की बात उनमें नहीं मानी जाती, ना उनके अकल में से अकल में शामिल होती है। सबसे पहले एक शेर पढ़ूंगा, उस जाने किस गली में छोड़ आया हूं, क्या बात है। वो वक्ता जिस जिस गली में, जिस मोहल्ले में रहते थे, वो बुजुर्गों की इज्जत करते थे, बड़ों की इज्जत करते थे, असातिज़ा की इज्जत करते थे, और वो गली मोहल्ले छोड़ आया हूँ। क्या बात है, बहुत मुझे पसंद आया। और वो गली मोहल्ले कहाँ हैं? जहाँ मैं पैदा हुआ, जिस गांव में, अमृत नगर की गलियों में वो सारी जो है वो गलियां मैं छोड़ आया हूँ, जहां पर जवानियां मानी, जहां पर खेले कूदे, स्कूल की यादें वो सब छोड़ आया हूँ। जागती हूँ, जागती हुई रातें, हंसते हुए दोस्त, जो जागती हुई बिल्कुल रात दोस्तों के साथ मैंने ये शेर पढ़ा, बहुत मजा आया कि दो दो बजे तक दोस्तों के साथ मीटिंगें, महफिलें लगती थी, सारी सारी रात भी महफिलें लगती थी, बैठते थे, खूबसूरत बात, बातें होती थी, हंसी मजाक होता था। और वो सब कुछ किधर रह गया? वो उधर ही रह गया, गांव में ही रह गया। अब सिर्फ यादें माजी है, अजाब या रब, अब तो बिल्कुल वो यादें अजाब बनकर ही रहती हैं। और आज की जो सालगिरह है चंद लोगों की, सुनील अंथनी साहिब, कमाल यूसुफ, जावेद गुल, हाय हाय किया ये कुपोस्टे है जिस तरह से ने हाय की गाले हाय की है। रूथ बगाचिया लाहौर से हैं, गास्पल सिंगर हैं। एवेंजलिस्ट काशिफ गिल, गीत तारक ये आलबनी में है। संजय राज, आप सबको आपकी सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो। Happy birthday, God bless you all. और आप सबको इसी तरह ये खुदा हर साल आपकी सालगिरह दिखाते रहे। और जो सबसे पहले मैं अशार पढ़ूंगा यूनस फ्रांसिस साहब के यूके से मोहब्बत के नाम से। अगर हमने मोहब्बत शामिल हो, हम मोहब्बत को माने, तो मेरे ख्याल है हम में से जो हवानियत है, जो कि आज का टॉपिक है, वो हवानियत जो है, क्योंकि जो तंबीह से नफरत रखता है वो हवान है। और हवानियत हमने बहुत इंसानों में, पाकिस्तानी इंसानों में, क्योंकि दुनिया में ऐसे वाक़यात मैंने कभी किसी जगह पे नहीं सुने। अगर अक्का दुक्का होते भी हो गए, लेकिन कभी भी बड़े बड़े लोगों को बड़ अगर किसी ने की है, बहुत नामवर लोगों को वो कोर्टों में साल हा साल उनकी सजा भुगतते हैं और आखिर में सजा और जुर्माने भी बढ़ जाते हैं। तो हमारे मुल्क में तो मोहब्बत का नाम ही नहीं, जो भी तंबीह की नसीहत की बात ही नहीं। तो ये मोहब्बत के नाम से उन्होंने चंद शार लिखे, गर मोहब्बत का हमने सलीका नहीं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यूनुस साहब आपने, हमने किसी मोहब्बत का सलीका नहीं, नाम अपने माँ बाप, बहन भाइयों, रिश्तेदारों को पड़ोसियों को, हवा की बेटियों को, बच्चियों को, बेटियों को किसी तरह से हमने किसी भी तरह कोई सलीका नहीं है। फिर खुदा को हम हमने जाना ही नहीं। अगर हम खुदा को जानते, मुंह से मानते हैं, खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा यसू, या हमारे मुस्लिम भाई जैसे उनके कुरान पाक में लिखा है, बहुत सारी बातें वो भी मानते हैं, लेकिन सारी मुंह की बातें, अमली बातें कोई नहीं, क्योंकि अमल अगर हो तो तंबीह को माने, नसीहत को माने, किताबों को जो अहले किताब हैं उन किताबों को माने, उनके हुक्मों पर अमल करें, तो हैवानियत हमसे ख़त्म हो सकती है। बेगरज है ये, साबिर है, शाकिर भी है। मोहब्बत बेगरज है, बिल्कुल मोहब्बत जो असली मोहब्बत, जो हकीकी मोहब्बत होती है, वो बेगरज होती है, उसमें किसी किस्म का कोई लालच नहीं होता, खुद परस्ती का इसमें मादा नहीं है, खुद परस्ती वाली बात ही नहीं है उसमें। अगर असली मोहब्बत है, खुदा की मोहब्बत है, इंसानों की मोहब्बत है, दोस्तों की मोहब्बत है, बहन भाइयों की, अगर वो मोहब्बत वापस आ जाए, जैसे मैंने शेर पढ़ा था, तो वो तो बात ही ख़त्म हो गई। तो फिर जो इंसान है तंबीह से नफरत रख है, वो हैवान है, और हैवानियत इंसान में बहुत बुरी तरह घुस चुकी है। ज़ेबा है, सच्ची है और मुलायम भी है। मोहब्बत बहुत मुलायम है, ज़ेबा है, खूबसूरत है, सच्ची है, झूठ का ओढ़ती ये लबाता नहीं। और जो मोहब्बत है कभी झूठ नहीं बोलती, कभी किसी पर झूठी गवाही नहीं देती, झूठ की मलामत नहीं करती। इसमें जो क्या है, झूठ का ओढ़ती ये लबाता है, झूठ से ये नफरत करती है। माना ईमान उम्मीद लाजम, सही, बिल्कुल ठीक बात है, पर मोहब्बत से कुछ भी ज्यादा नहीं। और ये तो अक्सर मैं बाइबल मुकद्दस से हवाले देता ही रहता हूँ, बोलता ही रहता हूँ। और सबसे बड़ी क्या बात है, खुदा मोहब्बत है, और हुक्मों में जो भी बातें सिखाई गई हैं वो मोहब्बत की है। अगर हम हमारा ईमान मजबूत है तो फिर मोहब्बत हमारे दिलों में बसी हुई, हैवानियत अंदर दाखिल ही नहीं हो सकती। तो <clears throat> एक दिन हम मिलेंगे खुदा बाप से। क्या बात है, अगर हम सच्चे दिल से खुदा को और उसके हुक्मों को, उसकी नसीहतों को, उसकी एक एक बात को मानते हैं तो खुदा से तो मिलेंगे, चाहे बुराई में मिले या मकर में मिले, वो तो मिलना ही मिलना। लेकिन इससे बढ़कर और वादा नहीं है। वो तो खुदा का वादा है कि मोहब्बत जो भी करेगा उसको उसका सिला मिलेगा। अगर मैं शैतानी कामों में मसरूफ हो तो हवानियत में मसरूफ हो, मोहब्बत मेरे दिलों में नहीं है, तंबीह मेरे ऊपर से गुजर चुकी है, तो फिर हम खुदा से तो ज़रूर मिलेंगे, लेकिन जो सज़ा मिलेगी वो तो बहुत बड़ी होगी, क्योंकि सज़ा और जज़ा का जो वो उसने देनी है। इसलिए हम अगर मोहब्बत से एक दूसरे को, एक दूसरे के साथ मोहब्बत से रहें, क्योंकि खुदा मोहब्बत है, तो ये बुराई, ये हवानियत दूर रहेगी। फिर हम नसीहत तंबीह को जो हमारे माँ बाप की, हमारे बुजुर्गों की, हमारे रहनुमाओं की है, वो उन पर अमल करेंगे। मेरे छोटे भाई डॉक्टर मिल्टन मुमताज अमृत नगर से हवाला मरकुस चौबीस बाब ग्यारह आयत, आज इसकी तीन तीन पोस्टें हैं। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो, मोहब्बत से मांगते हो, प्यार से, ईमान से, पूरे दिल से, भरोसे से मांगते हो, यकीन करो तुमको मिल गया और वो तुमको मिल जाएगा। ये खुदा का वादा है, क्योंकि उसने कहा है मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। इसलिए जो कुछ भी मांगते हो उसमें देर है, देर है, लेकिन दुरुस्त आएगा, देर आए दुरुस्त आए, लेकिन खुदा ने जो भी फैसला करना है वो हमारे हक में ही होगा। लेकिन हम ये नहीं कि रात को दुआ मांगे और सुबह उठे तो हम ये करें कि हमारी दुआ पूरी होगी, लेकिन वो जानता है कि कब होनी, किस वक्त होनी, वक्त का उसको पता है। दूसरी पोस्ट है, शहर सो गया है, हवा जागती रही और जाग वो जाग वो हर तरफ ही देखती रही, जाकर जाके वो हर तरफ देखती रही कि शायद कोई मिल सके मुझ मुझको हम सफर, ये ढूंढते ढूंढते हो गई सहर। और हवा तो जागती, खुदा को कोई भी बंदोबस्त है, वो तो जागता ही रहता, सोता ही नहीं रहता। चांद सितारे वो जरूर, अगर आप अभी अंधेरा है, एशिया में अंधेरा है, सूरज गुरूब हो गया या होने वाला है, ऑलमोस्ट अंधेरा हो चुका है क्योंकि वहां पर नौ बज रहे हैं, रात हो गई है। तो वो सूरज ये नहीं, हम कहते हैं गुरूब हो गया, अभी वो अमेरिका में मौजूद है। तो जागते हवाएं, खुदा का निज़ाम ऐसा कि उसकी बनाई हुई चीज़ें जो हैं वो जागती रहती हैं। हमारे लिए जो रोशनी है वो गुरूब नहीं होती, हवाएं भी चलती रहती, दिन भी चढ़ते रहते हैं, रातें भी होती रहती हैं, सितारे भी चमकते रहते हैं। ये हमारी बेवकूफ़ी है कि हम फिर भी भूल जाते हैं। और एक बहुत बड़ी ख्वाहिश जो डॉक्टर मिल्टन मेरे छोटे भाई ने की है, दिल चाहता है, जैसे मैंने अभी शेर पढ़ा था वो मैं कहूँ कि उसकी तशरीह है। दिल चाहता है बैठ के बातें करे कभी कभी, हो पास अम्मी अब्बू और बहन भाई सभी, आए काश लौट कर वो वक्त दोस्तों में हर बात पे जब उठते थे कह के कभी कभी। क्या बात है, कभी कभी नहीं, जब दोस्तों में थे, जवानी में थे, गांव में थे, शहर में थे, जहां पर हम पैदा हुए तो वहां तो कह के ही बसते थे। और यही शेर मिल्टन ने लिखा है शेर में, जाने किस गली में छोड़ आया हूँ, जागती हुई रातें हंसते हुए दोस्त। और यही तुमने ये तशरीह लिख दी, खुदा आपको बरकत दे। और तुम तुम्हारी तो मैं एक एक रग को जानता, तुम्हारे माँ बाप को क्या बात थी, बहुत बहुत। और इनका बाप उस्ताद था, बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत इंसान था। डॉक्टर मिल्टन मुमताज, उन्होंने लिखा है इकतीस दिसंबर बीस सौ एक सर्द शाम, शायद ये किताब है या कोई अफसाने हैं क्या है, क्योंकि काफ़ी इनकी पोस्टें शायरी के हवाले से भी आती रहती हैं। पास्टर डेनिस गिल, तमाम इल्हामी किताबों थियोलॉजी का निचोड़ ये है, बहुत खूबसूरत पास्टर जी आपने लिखा है। तमाम इल्हामी किताबों और थियोलॉजी का निचोड़ ये है, खुदावंद यसू अल-मसीह मेरे और आपके गुनाहों के लिए मसलूब हुए। बिल्कुल बहुत बड़ा निचोड़ है। और ये इतनी बड़ी हमारे लिए इतना बड़ा काम कोई दुनियावी आदमी ना कभी पहले किया, जब से भी ये ज़मीन और आसमान जो कुछ भी खुदा ने खलक की है, ना उससे पहले और ना इससे बाद होगा। और ये सारी किताबों का, इल्हामी किताबों का, दूसरे मुझे इल्हामी किताबों का तो पता नहीं, लेकिन कुरान पाक में जिक्र है, माँ मरियम का भी यसू अल-मसीह ईसा कहते हैं उस हवाले से काफ़ी जो सूरा मरियम के नाम से उसमें मौजूद है। लेकिन जो खूबसूरत पोस्ट है इसमें बिल्कुल ठीक बात है कि जो कुछ हमारे मसलूब हो हमारे गुनाहों के लिए सब कुछ उसने मसलूब होकर किया और हमने गुनाहों से माफ़ी मांगी, हमें माफ़ी मिल गई, निजात मिल गई। लेकिन हमने उसकी बातों से पर असर लेना चाहिए, तंबीह पर जो भी बातें हैं, ताकि हमने से हैवानियत और हवानियत जो जो है वो ख़त्म हो सके। इरफान खोकर साहब की एक पोस्ट है, मुखलस शख्स को हमेशा बेवकूफ़ समझ समझा जाता। आज की खूबसूरत पोस्ट है और इसमें कोई शक नहीं। और अपनी आंखों के सामने ये वक्त देखा, मैंने खुद ये वक्त देखा है। हमेशा बेवकूफ़ आदमी को समझा जाता है, हालांकि ऐसा नहीं होता। वो सब समझता है, वो सब समझता है और मानता है, जानता है। बस वो अपने सब्र की वजह से लोगों की घटिया हरकत नज़र, हरकत पर नज़र, हरकत को नज़रअंदाज कर देता है। और ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट Sachi बात है। हम सब कुछ देखते भी रहते हैं, अपने घर में भी, इधर उधर भी दे, लेकिन नज़रअंदाज के बहुत सारी वजूहात से, लेकिन सब्र जो है वो इन बातों का जवाब दे देता। वक्त आने पर खुदा जो है इन सब बातों को देखता है और वो वक्त आने पर जो है वो इन बातों का जवाब मिल जाता है। मेरी छोटी बहन अमृत नगर से ज़री मुनव्वर के दो शेर आए, बज़्म सुखन तेरी हसरत को, हसरत को सेवा करने, आए बज़्म सुखन तेरी हैरत, नाट हसरत, हैरत को की सेवा करने, शेरों में कैसे अनवान निकलते हैं। क्या बात, बहुत कैसे कैसे अनवान निकलते हैं शेरों में, मसीही शेरों में, मजहबी शेरों में, जो अदबी हवाले से है, प्यार और मोहब्बत के हवाले से कैसे कैसे क्या। मैं खुद सोचता हूँ कि शायर हजरात भी इल्हाम वाली बातें, ऐसे खूबसूरत बातें कह जाते हैं कि इंसान सोचता ही रह जाता है, जाके जाने किस गली में छोड़ आया हूँ। और ये आज का शेर मेरे दिल पर लिखा चुक, लिख चुका है, लिखा जा चुका है। जागती हुई रातें, हंसते हुए दोस्त। और ये ख्यालात कहाँ से हैं? ये शायर हजरात के ख्यालात हैं। लम्हों की मसाफत में सदियों की थकन लेकर, बिल्कुल एक वो बात लम सदियों की पुरानी माजी की बातें जो हैं वो भी दिमाग में आ जाती, सदियों की थकन भी जो थी वो भी आ जाती है। जब घर से निकलते हैं तो हैरान निकलते हैं। अगर हम इस तरह से मैं ले लूं कि घर से निकलते तो बड़े खूबसूरत अच्छे मूड में निकलते हैं, और बाहर जब हैवानियत की खबरें पढ़ते हैं, बेद बदतमीजी की खबरें पढ़ते हैं, बेइज्जती, माई हवा, माओ की, बेटियों की, तो फिर क्या हैरान हो जाते हैं कि हम क्या लिख रहे हैं। हम तो प्यार और मोहब्बत की और खलूस की बातें लिखते हैं, नसीहत की बातें लिखते हैं, तंबीह की बातें लिखते हैं कि इंसान क्या है, जो तंबीह से नफरत रखता है वो क्या है, वो हैवान है। और इंसान भले खुदा ने अशरफ मखलूकात बनाया है, इसको कुल दुनिया पर हाकम है, लेकिन अगर हैवानियत पर उतरा है तो बड़े से बड़ा हैवान, चाहे ज़मीन पर है चाहे समंदरों के अंदर है, उससे इससे बड़ा हैवान कोई भी नहीं, क्योंकि इसने बड़े से बड़े हैवान को भी अपने कब्जे में कर रखा है। लेकिन अगर ये तंबीह पर अमल करे तो इससे खूबसूरत मखलूक दुनिया में है ही कोई नहीं। सादिक वरियाम, अभी बाकी हिस्सा जो मेरा है वो पंजाबी ਦਾ है। ਸਾਦਿਕ ਵਰਿਆਮ ਨੇ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਬੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਨੇ ਸਾਦਿਕ ਵਰਿਆਮ ਸਾਹਿਬ। ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੌਮਾਂ ਨੇ ਅੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਅੱਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੁੱਕੀ ਹੈ? ਹੈਵਾਨ ਨੇ ਨਸੀਹਤ ਤੇ ਤੰਬੀਹ ਤੇ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੇ ਅੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਚੱਲੀ ਹੈ ਬੇਆਵਾਜ਼ ਲਾਠੀ। ਕਿਹਦੀ ਲਾਠੀ? ਖੁਦਾ ਦੀ ਲਾਠੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਖੁਦਾ ਦੀ ਲਾਠੀ ਬੇਆਵਾਜ਼ ਲਾਠੀ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਵਸ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਉਹ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਤਹਾ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਔਰ ਅੰਤ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵੈਰ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਡੇ ਚ ਇਨਸਾਨੀਅਤ, ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ, ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਇੰਨੀ ਕੁ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਤੇ ਖੁਦਾ ਅੱਤ ਨੂੰ ਕਦੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੁਰਾਈ ਤੇ ਇਹ ਅੱਤ ਕਾਹਦੀ ਹੈ? ਇਹ ਬੁਰਾਈ ਦੀ ਅੱਤ ਹੈ, ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਦੀ ਅੱਤ ਹੈ। ਤੇ ਖੁਦਾ ਕਦੀ ਵੀ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਤੰਬੀਹ ਤੇ ਨਸੀਹਤ ਤੇ ਹਿਕਮਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਲਾਠੀ ਜਿਹੜੀ ਬੇਆਵਾਜ਼ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਂ ਕਈ ਦਫਾ ਸੋਚਣਾ, ਸੋਚ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਅਸਰ ਖੁਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਤੇ, ਉਸ ਮਾਈ ਹਵਾ ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਆਦਮ ਦੀ ਪਸਲੀ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਰਹਿਣ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਤੰਬੀਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੈਤਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ। सैमुअल कामरान कामी साहब मुल्तान से ਪੰਜਾਬੀ ਗਜ਼ਲ। ਹਰ ਕੋਈ ਲੱਭੇ ਚੰਨ, ਹਰ ਕੋਈ ਲੱਭੇ ਚੰਨ ਜਾਂ ਤਾਰੇ। ਹਰ ਕੋਈ ਇਹ ਤੇ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਚੰਨ ਤਾਰੇ ਲੱਭਣ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਵੀ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲੇ ਕਰੀਏ, ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਵੀ ਤੇ ਕਰੀਏ। ਕੰਮ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਦੇ ਕਰਨੇ, ਨਸੀਹਤ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਚੰਨ ਤਾਰੇ ਲੱਭਣ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਾਨੂੰ ਬੁੱਢੀ ਲੱਭੇ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਾਡਾ ਘਰ ਹੋਵੇ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਾਨੂੰ ਗੱਡੀ ਵੀ ਲੱਭੇ ਤੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਾਨੂੰ ਬੱਚੇ ਲੱਭਣ ਜਿਹੜੇ ਚੰਨ ਤੇ ਤਾਰੇ ਹੋਣ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਹੜਾ ਯਾਰ ਬਣਾਵੇ ਮਾੜੇ ਨੂੰ? ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਉਸ ਗਰੀਬ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬ ਨੇ, ਗਰੀਬ ਗੁਰਬਾ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਕਰਨੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਮੀਰ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਘੁੱਟ ਕੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਰਬਾਦ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਰਬਾਦ ਕਰਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਗੂੰਗੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿਹੜੀ। ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਦਣ ਖੁਦਾ ਦੀ ਲਾਠੀ ਚੱਲਣੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦੀ ਲਾਠੀ ਬੇਆਵਾਜ਼ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਅੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਉਸ ਅੱਤ ਦਾ ਤੇ ਉਸ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਦਾ ਖੁਦਾ ਜਵਾਬ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਗਾ। ਚਮਕੇ ਨਹੀਂ ਮੁਕੱਦਰ ਮੇਰੇ, ਚਮਕੇ ਨਹੀਂ ਮੁਕੱਦਰ ਮੇਰੇ, ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਬਣ ਗਏ ਤਾਰੇ। ਮੁਕੱਦਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਚਮਕ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਾਮੀ ਸਾਹਿਬ? ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦ ਡੋਬ ਦਿੱਤਾ, ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਬਾਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਨਸੀਹਤ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਹਿਕਮਤ ਦੇ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਅਮਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਅਸੀਂ ਤੰਬੀਹ ਦੇ ਕੋਈ ਅਸਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਅਸਰ ਲੈਂਦੇ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨੀਅਤ ਦਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਮੁਕੱਦਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਮਕ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਹਰ ਜ਼ੁਲਮ ਨੂੰ, ਹਰ ਜ਼ਾਲਮ ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਦੇ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਤਾਰੇ ਹੀ ਬਣ ਜਾਣੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁਕੱਦਰ ਤੇ ਹਨੇਰਾ ਤੇ ਤਾਰੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਜੰਮ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਯਾਰੋ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਉੱਧਰ ਜਾਣਾ, ਯਾਰੋ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਉੱਧਰ ਜਾਣਾ, ਜਿੱਧਰ ਜਾਂਦੇ ਲੋਕ ਵਿਚਾਰੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਲੋਕ ਵਿਚਾਰੇ ਕੋ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਉਧਰ ਬੁਰਾਈ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਵਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਪਾਸੇ ਜਾਈਏ ਕਿ ਜਿੱਧਰ ਬੁਰਾਈ ਹੈ, ਜਿੱਧਰ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਹੈ, ਜਿੱਧਰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕੋਈ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਧਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਤੇ ਜਿੱਧਰ ਜਾਂਦੇ ਲੋਕ ਵਿਚਾਰੇ, ਲੋਕ ਤੇ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਨੇ ਵਿਚਾਰੇ ਕੀਤਾ? ਖੁਦਾ ਨੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਅਸਾਂ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੇ, ਜ਼ਾਲਮ ਲੋਕਾਂ, ਜਗੀਰਦਾਰਾਂ ਤੇ ਸਰਮਾਇਆਦਾਰਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਰਾਤਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਔਖੀਆਂ ਲੰਘਣ, ਬਿਲਕੁਲ ਰਾਤਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਦੀ ਖਬਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ, ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ, ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਰਾਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਔਖੀਆਂ ਹੀ ਲੰਘਣੀਆਂ ਨੇ। ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਨਹੀਂ ਹੱਦੋਂ ਭਾਰੇ। ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੌਂਦੇ ਕੋਈ ਚੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ, ਤੇ ਸੁਬਾਹ ਉੱਠਦਿਆਂ ਹੀ ਦੁਆ ਬੰਦਗੀ ਵੀ ਕਰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚੱਜ ਦੀ ਖਬਰ, ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਖਬਰ, ਬੁਰਾਈ ਦੀ, ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਦੀ ਖਬਰ ਜਦੋਂ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗੀ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਤੇ ਔਖੀਆਂ ਗੁਜ਼ਰਨਾ ਤੇ ਦਿਨ ਤੇ ਔਖੇ ਹੀ ਗੁਜ਼ਰਨੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੌਤ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਘਰ ਪਹੁੰਚਣਾ ਤੇ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਅੱਛੀ ਖਬਰ ਹੀ ਮਿਲੇ, ਘਰ ਵਾਲੇ ਠੀਕ ਰਹਿਣ। ਜੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਦੇਸ ਦੇ ਰਹੇ, ਜੇ ਮੈਂ ਦੇਸ ਵਾਸਤੇ, ਆਪਣੇ ਪਾਕ ਵਤਨ ਵਾਸਤੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੱਗੇ ਤਦ ਘਰ ਏ, ਤੇ ਫਿਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਆ ਜੇ, ਕੋਈ ਘਰ ਏ, ਕੰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਏ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਗਾਜ਼ੀਆਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਜਾਵਾਂ, ਸ਼ਹੀਦਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ 'ਚ ਤੇ ਗਾਜ਼ੀਆਂ 'ਚ ਤਦ ਹੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਵਾਂਗੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਅੱਛੀਆਂ ਤੇ ਸੱਚੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਹਿਕਮਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਤੰਬੀਹ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੰਨਾਂਗੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਤੋਂ, ਬੁਰਾਈ ਤੋਂ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲਿਖਿਆ ਕਾਮੀ ਸਾਹਿਬ। ਫਕੀਰ ਬੇਸਾਈਂ ਦੇ ਜੋ ਪੰਜਾਬੀ ਸ਼ੇਰ ਨੇ, ਵਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਏ, ਵਿਹੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਏ। ਉਦੋਂ ਤੇ ਹੁਣ ਵਿਹੜੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਇਹਦੇ? ਹੁਣ ਤੇ 2-2 ਗਜ਼ ਦੇ ਮਕਾਨ, 2-2 ਮਰਲੇ ਦੇ ਮਕਾਨ ਨੇ। ਉਦੋਂ ਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਵਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਖੁੱਲ੍ਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ। ਵਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਏ, ਕੱਚੇ ਹੱਥ ਪਾਉਣਾ ਏ। ਜੇ ਤੂੰ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਆਉਣਾ ਏ ਤੇ ਫਿਰ ਕੱਚੇ ਹੱਥ ਨਾ ਪਾ, ਦੋਸਤੀ ਦੇ ਹੱਥ, ਪਿਆਰ ਦੇ ਹੱਥ ਕੱਚੇ ਨਾ ਪਾ। ਅਗਰ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਆਉਣਾ ਤੇ ਪੱਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਪੱਕੀ ਪਿਆਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ। ਇਹਨਾਂ ਐਵੇਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕ, ਲੋਕ ਰੱਬਾ, ਐਵੇਂ ਇਹ ਨੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਰੱਬਾ ਤੇਰੇ ਭੇਡੂ ਬੱਕਰੇ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਨੇ! ਅਸੀਂ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਤੇ ਬੱਕਰਿਆਂ ਤੇ ਹੈ ਵੇਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਚਰਵਾਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਦੇ ਚਰਵਾਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਚਰਵਾਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਭੇਡਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਪਰਗੰਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲਿਖਿਆ ਸ਼ਹਬਾਜ਼ ਗਿੱਲ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਏ, ਸਾਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਹੱਜ ਕੀਤਾ ਈ ਕਿ ਤੂੰ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ ਅਗਰ ਸੱਚੀ, ਤੇ ਜੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਮਤਲਬ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਹੱਜ ਕਰ ਲਿਆ ਈ? ਐਵੇਂ ਹੀ ਆਪਣੀ ਕਦਰ ਗਵਾਈ ਘਟਾਈ ਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਨਸੀਹਤਾਂ ਤੇ ਅੱਛੀ ਖਬਰਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਤੇ ਵੇਖੀਆਂ ਨੇ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਕਦਰ ਵੱਧ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਦਰ ਘਟ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਗਿੱਲ ਦਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਦੇ ਚੰਦ ਸ਼ੇਰ ਨੇ। ਕੋਈ ਬਣ ਗਿਆ ਰੌਣਕ ਪੱਖੀਆਂ ਦੀ, ਪੱਖੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਪਰਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਪਰਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਕੋਈ ਛੋੜ ਕੇ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਲ ਚੱਲੇ, ਕੋਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਪੱਖੀਆਂ ਦੀ ਰੌਣਕ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਰੌਣਕ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਤੇ ਕੋਈ ਛੋੜ ਕੇ ਸ਼ੀਸ਼, ਔਰ ਕੋਈ ਭਾਵੇਂ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਲ ਚ ਰਵੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕਿੰਨੇ ਵੀ ਮਹਿਲਾਂ ਚ ਰਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਲ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਹੀ ਛੱਡਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਤ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਹੋਣੀ ਹੈ ਔਰ ਮੌਤ ਨੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਣਾ। ਕੋਈ ਪਲਿਆ ਨਾਜ਼ ਤੇ ਨਖਰਿਆਂ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਕਈ ਤੇ ਜਜ਼ਾਇਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਨਸੀਹਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਅਸਰ ਕਰਨ ਨਾ ਕਰਨ, ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਉਹ ਬਦਤਮੀਜ਼ ਲੋਕ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਦੌਲਤ ਦਾ ਘਮੰਡ ਬਹੁਤ ਗਰੂਰ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਕੋਈ ਪਲਿਆ ਨਾਜ਼ ਤੇ ਨਖਰਿਆਂ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਰੇਤ ਗਰਮ ਦੇ ਥਲ ਚੱਲਿਆ। ਸੱਸੀ ਦੀ ਗੱਲ ਏ ਕਿ ਉਹ ਜਦੋਂ ਪਿਆਰ ਚ ਰੇਤ ਦੇ ਤੱਥੇ ਤੱਤੇ ਥਲਾਂ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਮੈਂ ਜਗ੍ਹਾ ਵੇਖੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੇ ਉਹ ਖੈਰ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਰਹੀਆਂ, ਮਾਹੌਲ ਹੀ ਬਦਲ ਚੁੱਕਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੱਸੀ ਦਾ ਚੱਕ ਸੀ, ਤੇਰਾ ਰੁਲਿਆ ਕੀ ਹੈ ਸੱਸੀਏ ਬੇਕਦਰੇ, ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਮਕਸਦ ਆਉਣ ਦਾ, ਸਾਡਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਆਉਣ ਦਾ ਕੀ ਮਕਸਦ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹਾਂ। ਖੁਦਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸ ਲਈ ਬਣਾਇਆ? ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੀਏ, ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਝੁਕੀਏ, ਮੰਨੀਏ ਕਿ ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਨੇ ਹੀ ਸਭ ਕੁਝ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਖਾਲਕ ਮਾਲਕ ਕੌਣ ਹੈ? ਉਹ ਖੁਦਾ ਬਾਪ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਸੇ ਮਕਸਦ ਲਈ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਭੇਜਿਆ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਸਾਰੇ ਬੇਮਕਸਦ ਤੁਰੇ ਫਿਰਨੇ ਹਾਂ। ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਅਸਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ लगते। और जो तंबीह पर अमल नहीं, असर नहीं लेता, वो क्या है? वो हैवान है। हम हैवानियत के काम करते हैं, शैतानियत के काम करते हैं, शैतान को के पीछे, शैतान के पीछे चलते, खुदा की बातों के पीछे नहीं चलते।
ਇੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਫਰੀਦ ਮੁਸਾਫਰ ਹੈ। क्या बात है ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਦੀ, क्या बात है। ਬੁੱਲ੍ਹਾ ਸ਼ਾਹ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਨਾਮਵਰ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਫਰੀਦ ਮੁਸਾਫਰ ਹੈ, ਕੋਈ ਅੱਜ ਅੱਜ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਕੱਲ੍ਹ ਚੱਲਿਆ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ। ਤੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਲਾਂ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਝੁੱਗੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਚਾਹੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਸੌਂਦਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੱਕੇ ਖਾਂਦਾ ਤੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕੁੱਕੜ ਖਾਂਦਾ ਤੇ ਜੋ ਬੱਕਰੇ ਖਾਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਇੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਫਰੀਦਾ ਫਰੀਦ ਮੁਸਾਫਰ ਏ, ਕੋਈ ਅੱਜ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਕੱਲ੍ਹ ਚੱਲਿਆ। ਵਾਰੀ ਜਿਹਦੀ ਵੀ ਆ ਜਾਣੀ, ਉਹ ਅੱਜ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਆ ਜਾਣੀ, ਕਦੋਂ ਜਿਹਦੀ ਵੀ ਆ- ਵਾਰੀ ਆ ਜਾਣੀ। ਰੋਜ਼ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਖਬਰਾਂ 'ਚ ਵੀ ਸੁਣਨੇ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਦੀਆਂ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਨਾਲ ਵੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ, ਉਹ ਤੇ ਮੌਤ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਖੁਦਾ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਹੈਵਾਨ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲ, ਇਨਸਾਨ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੈਵਾਨ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਮੌਤ ਨਹੀਂ। ਹਕੀਕੀ ਮੌਤ ਤੇ ਉਹ ਵੇ ਜਿਹੜੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮੁਕੱਰਰ ਕੀਤੀ ਮੌਤ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਇਲਿਆਸ ਨਵਾਬ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ हैं ਫਿਲਾਡਲਫੀਆ में। ਚੱਲ ਚੱਲ ਚੱਲੀਏ ਉੱਥੇ, ਉੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਇਨਸਾਨ ਵਸਦੇ ਨੇ। क्या बात है, ਉੱਥੇ ਚੱਲੀਏ ਜਿੱਥੇ ਇਨਸਾਨ ਵਸਦੇ। ਖੁਦਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਨਸਾਨਾਂ 'ਚ ਵਸਨੇ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਮੁਲਕ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਅੱਛਾਈ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਅੱਛੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਤੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਦਿਨ ਆ ਜਾਏ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਨਗਮੇ ਵੀ ਗਾਉਂਦੇ, ਝੰਡੇ ਵੀ ਲਹਿਰਾਉਂਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਉੱਚਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦਾ ਪਰਚਮ ਉੱਚਾ ਹੋਵੇ, ਸਿਰਫ ਗੀਤ ਗਾਉਣ ਨਾਲ ਜਾਂ ਨਗਮੇ ਗਾਉਣ ਨਾਲ ਜਾਂ ਸ਼ਾਇਰੀ ਨਾਲ ਪਰਚਮ ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਚੱਲ ਚੱਲੀਏ ਉੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਇਨਸਾਨ ਵਸਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਇਨਸਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵਸਦੇ, ਉੱਥੇ ਤੇ ਹੈਵਾਨ ਵਸਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਹੈਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਉਹ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਅਸਰ ਹੀ ਲੈਂਦੇ। ਔਰ ਅਜੀਬ ਗੱਲ, ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਇਤਫਾਕ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਕਰਾਚੀ 'ਚ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬੀਬੀ ਦੇ ਜੋ ਪੈਸੇ, ਜੋ ਜ਼ੇਵਰ ਲੈ ਲਏ ਔਰ ਕੰਨਾਂ ਚੋਂ ਖਿੱਚ ਕੇ ਜੋ ਜ਼ੇਵਰ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਲਾ ਲਿਆ। ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਪਾਈ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਡੇਰੀ ਮਾਈ ਦਾ ਔਰ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਦੀ ਬੱਕਰੀਆਂ ਗਵਾਚ ਗਈਆਂ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ ਕਿ ਮ- ਮੱਝਾਂ ਪਾਲਣੀਆਂ, ਗਾਵਾਂ ਪਾਲਣੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਵੇਚ ਕੇ, ਘਿਓ ਵੇਚ ਕੇ ਆਪਣਾ ਗੁਜ਼ਰ ਔਕਾਤ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਉਸ ਬੀਬੀ ਦੇ ਕੰਨ ਕੱਟੇ, ਕੰਨ ਕੱਟ ਕੇ, ਔਰ ਉਹ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਸਨ ਪੁਰਾਣੀਆਂ, ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੌਫੀਕ ਦਿੰਦਾ, ਔਰ ਉਹ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨੂੰ ਜਹੇਜ਼ 'ਚ ਮਿਲੀਆਂ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਕੰਨ ਕੱਟ ਕੇ ਤੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਕੀ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰਨੇ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ, ਆਪਣੀ ਦਾਦੀਆਂ ਨਾਨੀਆਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਤਾਰੀਫ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਨ ਕੱਟ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਵਾਲੀਆਂ ਸਨ ਉਹ ਖੋਹ ਲਈਆਂ। ਤੇ ਇਨਸਾਨੀਅਤ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਕੀ ਹੈ? ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਵਸਦੇ ਨੇ ਰਾਹ ਸੱਜੇ, ਰਾਹ ਸੱਜੇ ਪਰ ਔਰ ਖੱਬਾ ਦੱਸਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਰਾਹ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਾ? ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਰਾਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ, ਉਹ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਦੱਸਣਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧਾ ਰਾਹ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਰਾਹ ਨੂੰ ਦੱਸਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰਾਹ 'ਚ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵਸਦਾ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਰਾਹ ਦੱਸੀਏ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਦਾ, ਤੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਅਗਰ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲਈਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਖੱਬੇ ਤੇ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਰਾਹ, ਅਸੀਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਰਾਹ ਦੱਸਨੇ। ਰਾਜਾ ਕਾਮਰਾਨ ਦੀ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਪੋਸਟ ਹੈ, ਪੁੱਤ ਵਿਆਹ ਤੱਕ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਔਰ ਓਨੇ ਦੇਰ ਤੱਕ ਰਹੀਏ ਜਿੰਨੀ ਤੱਕ ਉਹ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਰਹੀਏ ਅੱਬਾ ਜੀ ਤੇ ਪਾਪਾ ਜੀ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੇ ਡੈਡੀ ਜੀ ਹੈ। ਤੇ ਧੀਆਂ ਸਾਹ ਤੱਕ ਨੇ, ਤੇ ਧੀਆਂ ਜਿੰਨਾ ਤੱਕ ਵੀ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਪਰਾਏ ਘਰ ਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਹ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਆਪਣੇ ਕਿ ਮਾਂ ਧੀਆਂ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਆਖਰੀ ਦਮ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਪੁੱਤ ਤੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਮਰ ਜਾਣ ਤੇ ਦੇਗਾਂ ਚੜ੍ਹਾ ਦੇਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ? ਮਰੇ ਨੂੰ ਮੱਖਣ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਘਿਓ ਮਰਦਾ, ਘਿਓ ਖਾਂਦਾ ਮਰ ਗਿਆ, ਕਦੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਗਜ਼ਲ ਹੈ ਮਨਜ਼ੂਰ ਅਹਿਮਦ ਕਾਫੀ ਦੀ, ਦਿਲ ਦਰਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਓਕਾੜਾ। ਕੁਝ ਦਿਲ ਕਮਲੇ ਦੀ ਗਲਤੀ ਸੀ, ਤੇ ਦਿਲ ਤੇ ਕਮਲਾ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰਦਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ। ਕੁਝ ਪੁੱਠੀ ਸੋਚ ਦੇ ਰਾਹ ਹੋ ਗਏ, ਤੇ ਇਹੋ ਹੀ ਤੇ ਟਾਪਿਕ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੁੱਠੀਆਂ ਰਾਹਾਂ 'ਚ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਕਿ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਨਸੀਹਤਾਂ ਆਪਣੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪੁੱਠੀਆਂ ਰਾਹਾਂ, ਕੁਝ ਪੁ- ਕੁਝ ਪੁੱਠੇ ਸੋਚ ਦੇ ਰਾਹ ਹੋ ਗਏ। ਅਸੀਂ ਪੁੱਠੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਹਨੇ ਪੁੱਠੀਆਂ ਚੁੱਕ ਲਈਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਪੁੱਠੀਆਂ ਰਾਹਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦੇ। ਕੁਝ ਸੱਜਣਾ ਵੀ ਨਾ ਤਰਸ ਕੀਤਾ, ਕੁਝ ਸੱਜਣਾ ਵੀ ਨਾ ਤਰਸ ਕੀਤਾ, ਕੁਝ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਏ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀ ਤਰਸ ਕਰਨਾ? ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਆਪ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖੁਦ ਤਬਾਹ ਕਰਨੇ, ਖੁਦ ਅਸੀਂ ਗਲਤ ਰਾਹਾਂ ਤੇ ਚੱਲਨੇ, ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਦੇ ਰਾਹਾਂ ਚੱਲਦੇ, ਬੁਰਾਈ ਦੇ ਰਾਹਾਂ ਤੇ ਚੱਲਨੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖੁਦ ਤਬਾਹ ਕਰਨੇ। ਜੋ ਪਾਏ ਹਾਰ ਸਜਾਵਟ ਲਈ, ਹਾਰ ਸਜਾਵਟ ਲਈ ਪਾਏ ਨੇ, ਉਹ ਉਲਟਾ ਗਲੇ ਦਾ ਫਾਹ ਹੋ ਗਏ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਮਨਜ਼ੂਰ ਅਹਿਮਦ ਕਾਫੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲਿਖਿਆ, ਜੋ ਪਾਏ ਹਾਰ ਸਜਾਵਟ ਲਈ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਹਾਰ ਆਪਣੀ ਸਜਾਵਟ ਲਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਲਈ ਪਾਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹੀ ਉਲਟੇ ਗਲ ਦਾ ਫਾਹ ਹੋ ਗਏ। ਲਿਆ ਚੱਕਰ, ਲਿਆ ਚੱਕਰ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਇੰਜ ਕੈਫੀ ਕੈਫੀ ਤਖੱਲਸ से पूरा नाम मंजूर अहमद कैफी। क्या ਲਿਆ ਚੱਕਰ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਇੰਜ ਕੈਫੀ ਅਸੀਂ ਉੱਜੜ ਗਏ ਉਹ ਸ਼ਾਹ ਹੋ ਗਏ। क्या बात। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸੱਚੀ ਤੇ ਅੱਛੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਉੱਜੜ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, तो ਜਿਹੜੇ दूसरे भले शाह हो जान, जो मर्जी बन जान, लेकिन सच्चाई कभी छुप नहीं सकती। बनावट के असूल से तो जो बना ਬਣਾਵਟ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਉਹ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਖੁਸ਼ਬੂ ਕਦੀ ਵੀ ਕਾਗਜ਼ ਦੇ ਫੁੱਲਾਂ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ, ਭਾਵੇਂ ਕਿੱਡੇ ਵੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੋ, ਕਿੰਨੇ ਵੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਅਸਲੀਅਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਗੁਲਾਬ ਅਸਲੀ ਅਸਲੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਲੀਆਂ ਅਸਲੀ ਅਸਲੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਅਗਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬਣਨ, ਅਸਲੀ ਇਨਸਾਨ ਬਣਨ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਹੈਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਨਾ ਚੱਲਣ, ਹੈਵਾਨੀਅਤ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਅਗਰ ਪਾਕ ਕਲਾਮ ਦੀਆਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਨਸੀਹਤ ਕਰੀਏ, तो जो जो नसीहत तंबीह को को नहीं मानता वो क्या है? वो हैवान है। जो आज का हवाला मैंने पढ़ा था वो अमसाल <clears throat> सुलेमान की किताब अमसाल उसका बारह बाब उसकी पहली पांच आयत पढ़ूंगा। जो तरबियत को दोस्त रखता है वो इल्म को दोस्त रखता है। इल्म के जो नसीहत, जो तंबीह, जो हिकमत, आप उसको दोस्त रखते हैं, लेकिन जो तंबीह से नफरत रखता है वो हैवान है। जो हमारे हम तरबी तंबीह तो बहुत जैसे ही पैदा होते हैं, माँ की गोद में बाप मेहनत करता है, बड़े हमारी नसीहतें और किताबें अगर हम बड़े होकर जब इल्म अगर हम उन बातों पर अमल करें हिकमत की और सच्चाई, तो फिर हम जो है वो जो तंबीह से नफरत रखता है वो हैवान है। लेकिन अगर हम तंबीह और नफरत से मोहब्बत रखें तो वो क्या है? इल्म को क्या दोस्त रखता है। नेक आदमी खुदावंद का मकबूल होगा, लेकिन बुरे मंसूबे बांधने वाले को वो मुजरम ठहराएगा। बिल्कुल खुदा का फैसला तो अच्छाई और बुराई का होना है। जो बुराई करते हैं, जो जुल्म करते हैं, जो हैवानियत करते तो उनका मुजरम तो वो खुदा के सामने होंगे। वहां पर तो सिफारिश और कोई बात नहीं चलेगी। आदमी शरारत से पायदार नहीं होगा। आदमी शरारत से, हम शरारत करते हैं माने तो हम उससे पायदार नहीं, हम बड़े आदमी नहीं बनते। लेकिन सादकों की जड़ को कभी जुम्बिश ना होगी। जो खुदा की बातों को इंसानियत की बातों को मानते हैं, वो उनकी जड़ बहुत मजबूत होगी। और वो जड़ अगर हमारी मजबूत होगी तो वो जड़ खुदा के सामने जो बहुत तना मजबूत होगा तो फिर उसका हमें खुदा अजर देगा। नेक औरत, बहुत खूबसूरत खुदा की बात, नेक औरत अपने शौहर के लिए ताज है, लेकिन नदामत लाने वाली उसकी हड्डियों में पोशीदगी की मानिंद। बिल्कुल ये तो पाक कलाम की बात, और ये बिल्कुल आप दुनियावी तौर पर भी जो अच्छियाँ बीवियाँ हैं वाकई वो अपने शौहरों के लिए ताज हैं और अपने बच्चों के लिए उनको अच्छी नसीहत, अच्छी तंबीह करते हैं, और जो उस तंबीह को मानते हैं वो इंसानियत की तरफ जाते हैं। पांचवी आयत है, सादकों के ख्यालात दुरुस्त हैं। बिल्कुल जो खुदा को जिनको अच्छी अकल और दनाई देता है, अपने उसकी पाक कलाम की उसकी हिकमत और दनाई की बातें मानता है, वो उनके ख्यालात क्या हैं, वो दुरुस्त हैं। लेकिन शरीरों की मशवरत मकर है। बिल्कुल जो भी शरीर इधर उधर की बातें मकर है, झूठ है, मुनाफकत की बातें करते हैं, तो खुदा आप सबको बहुत बहुत बरकत दे और इंसानी बातों पर, खुदा की बातों पर असर लें, उसकी भी नसीहत और उसकी हिकमत की हम बातों पर अमल करें, अपने बुजुर्गों की बातें माने, तो वो खूबसूरत बातें सारी जिंदगी फिर आप बुराई की तरफ या शैतान की तरफ राग़िब नहीं हो सकते, और फिर आप आने वाली नस्लों को भी आप सीधे रास्ते पर चला सकते हैं। जो कौमें बिगड़ चुकी हैं, जो नस्ल बिगड़ चुकी है, अगर हम आने वाले वक्तों में उनको अच्छी तंबीह करेंगे, बुराई से, झूठ से, लालच से, दगाबाजी से, हसद से, ये सारी बुराई की चीज़ें इनसे बचाएंगे, तो हमारी आने वाली नस्लें भी खूबसूरत होगी और झूठ से वो बचेंगे और तंबीह को दुरुस्त रखेंगे और तंबीह को अपना दोस्त रखेंगे कि नसीहत को अपने जो है वो बांध लेंगे तो सारी उम्र और आखिरी वक्त में खुदा उनको खूबसूरत अजर देगा। जब हम जहाँ से आए, जिस जगह से आए हैं, जब हम वहाँ उस जगह पर जाएंगे तो हमें खूबसूरत जो है उसका अजर मिलेगा। खुदा हम आप सबके साथ हो और हर जगह पर जहाँ भी रहें खुदा के साए में रहें, बरकतों और फजलें खुदा के आपके साथ हो। आपकी आल औलाद को खुदा बाप बहुत बरकत दे, कोरोना वायरस से सबको बचा कर रखे। आमीन। God bless Pakistan, God bless Jesus Link TV. आमीन।